नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। देख रहे हैं आप लोग अपना खास jyotish zara hatke। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi। आज एक बहुत बड़े मिथ से पर्दा उठाएंगे हम। एक बहुत बड़ा प्राकृतिक संकेत माना जाने वाला प्रभाव से आज दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। हर किसी के घर में दूध आता है, हम्म, आना भी चाहिए, उबाला भी जाता है, चाहिए भी। उबलते हुए दूध गिर जाता है। तेज आंच पे उबाला जाए या धीमी आंच पे भी उबाला जाए तो एक समय के बाद दूध उबलते उबलते बर्तन से बाहर गिर जाता है। बाहर गिरना भी ठीक, लेकिन वह आग पे भी चला जाता है। जो फ्लेम है, जो जल रहा है, जो ज्वाला है, उस तक भी पहुंच जाता है। ये ठीक है कि नहीं? हफ्ते में हो गया, दस दिन में हो गया, पंद्रह दिन में हो गया, महीने में हो गया। हम, हम लोग यहां बोलते हैं महीना खान में होगी तो होगी। अल्टरनेट डे होने लगा, प्रतिदिन होने लगा। तीन स्लैब दिया हमने, रोज हो रहा है, एक एक दो दो दिन के अंतराल पे हो रहा है, पंद्रह बीस दिन महीने में कभी हो गया। अब तीनों का कनेक्शन हम पहले ग्रहीय बताते हैं। संबंध तो इसका है ग्रहों से, डायरेक्ट है, दो राय नहीं है। दूध का आग पर जाना स्वप्न में भी बुरा होता है, तो सामान्यतया प्रैक्टिकली लाइव होना तो महाबुरा होगा। तो ये तो पहली चीज हो ही गई कि अगर दूध आग तक पहुंच गया तो ये अशुभ है, शुभ नहीं है। अब अशुभ है तो किस संदर्भ में है, ऐसा होने पर क्या हो सकता है, ये हम आगे बताएंगे आपको। पहले इसका ग्रहीय कनेक्शन देख लीजिए। यह उसी के हाथ से होगा जिसके जन्मांक में लग्न का संबंध या लग्नेश का संबंध दूषित मंगल या पीड़ित राहु शनि से हो। सूत्र समाप्त। ठोक के कहते हैं, देख लीजिएगा।
अगर आपका लग्न या लग्नेश, लग्न का स्वामी अथवा लग्न नीच के मंगल के साथ, जैसे कर्क लग्न हो, लग्न में ही मंगल बैठ जाए, चंद्रमा मंगल एक साथ बैठ जाए। अब यहां पे कुछ ज्योतिषी कहेंगे कि नीच भंग राजयोग है, ऐसा कुछ नहीं होता। चंद्रमा मंगल साथ बैठ जाए कर्क में, देखिए क्या होगा। भाई साहब कम उम्र में बच्चा ना मर जाए तो जो कहिए साथ, चैलेंज है। कर्क का चंद्र मंगल, बहुत सारी चीजें होती हैं। ऐसे लोग को दही पसंद नहीं आएगा। अब, अब इसे आप सोच नहीं सकते ज्योतिष क्या क्या बता सकता है, ज्योतिष कहाँ कहाँ घुस सकता है। एक्सरे मशीन है, सिटी स्कैन है, एमआरआई है, <laughs> जो चीज मशीन झांकती है अंदर, ये भाग्यवम झांक लेता है। आंख जो है, वेदों का आंख है ना, ज्योतिषा नाम वेद चक्षु, तो है तो अशुभ। अब कभी कभार वाले तो साइड हो जाइए, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन शांति आपको भी करना पड़ेगा अगर ऐसा होता है। यह अंधविश्वास नहीं है, अति बुरी होती है। कैंसर होने पर आदमी क्योर नहीं कर पाएगा, मर ही जाएगा नहीं, लेकिन कैंसर को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। हतोत्साहित नहीं होना है, गिव अप नहीं करना है, डीमोरलाइज नहीं होना है, लेकिन सतर्क होना है, सावधान होना है, शांत करने का प्रयास करना है। अगर बार बार दूध उबलता है आपके घर पर, हर रोज उबलता है और उबल के आग तक जाता है, आग में जलता है दूध, दूध का आग में जलना ही अशुभ है, बाकी उबल के गिरना अशुभ नहीं है। और वो तो बह के नीचे तक, पेंदी तक जाएगा तो जलना तो स्वाभाविक है, उबल के गिरा तो जलना निन्यानवे परसेंट स्वाभाविक है, एक परसेंट हो सकता है कि आप दौड़ के बुझाते और नीचे तक ना जाए। अब अगर ऐसा होता है, अल्टरनेट डे होता है, महीना खाना वाला तो छोड़ दीजिए, अल्टरनेट डे होता है या डेली होता है, तो यह संकेत देता है कि आपके परिवार पर वंश वृद्धि के लिए कोई बड़ी विपत्ति आ सकती है। आपके परिवार पर कुछ न कुछ इस प्रकार से हो सकता है कि कुछ एक्सीडेंटल डेथ की संभावना प्रबल हो जाए। अब देखिए, यहाँ पे डरना नहीं है। हमने एक संकेत का संदर्भ लेकर के आपको आगाह किया।
इसको प्लीज आप लोग अन्यथा ना लेकर इसके नियम में आइएगा। दूध जल गया, आहार, दूध कौन, दूध आहार किसका होता है? शिशु का होता है, बच्चे का होता है। मंगल आपके रक्त का कारक है, अग्नि मंगल का कारक है, दूध शुक्र है, दूध वंश वृद्धि है। मंगल और शुक्र मिलकर के ही वंश चलाते हैं, तो दूध में मंगल और शुक्र दोनों का प्रभाव है। गाय, गाय या भैंस मादा से दूध मिलता है, शुक्र साक्षात उसके साथ कनेक्टेड है। दूध वीर्यवर्धक है, मंगल का साक्षात उसके साथ संबंध है। पौरुषवर्धक है, शक्तिवर्धक है। दूध से आप, आप, आप जीवनी शक्ति को प्राप्त करते हैं। मंगल है, वो मंगल है, रज है आपका। तो दूध का जलना ठीक कहीं से भी नहीं है, ये तो सर कंफर्म है, मतलब ये शुभ हो ही नहीं सकता है, कहीं किसी प्रैक्टिकल संदर्भ में भी शुभ नहीं हो सकता है। दूध जलने की स्मेल आप देखेंगे तो लाश जलने की स्मेल जैसी आपको आभासित होगी थोड़ी थोड़ी सी। तो अगर ऐसा बार बार होता है तो आपके वंश के लिए, आपके वंश वृद्धि के लिए, आपके घर में उपस्थित खास तौर पर पुरुष वर्ग के लिए ये ठीक संकेत नहीं है। ऐसे में पुरुषों की कुंडली का अवलोकन कराया जाए। अगर किसी के जन्मांक में चंद्रमा या लग्नेश पीड़ित है, जिसके कारण ये ऐसी घटना हो सकती है, किसी की आयु पर संकट आए, उससे पहले समय रहते उसकी गृहीय शांति आदि करा देनी चाहिए। घरेलू उपचार में अगर देखा जाए तो आपको गऊ की सेवा बढ़ा देना चाहिए। इसके बाद नॉनवेज बिल्कुल नहीं, पत्थर बिल्कुल नहीं, और जितना हो सके सूर्य के मंत्रों का, मंगल के मंत्रों का जाप, जैसे ओम घृणे सूर्याय नमः, ओम अंग अंगारकाय नमः, इस मंत्र का जाप जितना हो सके करना श्रेयस्कर होगा, शुभ होगा। बहुत आभार आप लोग का इस मोहब्बत के लिए। हमें अनुमति दीजिएगा, आप लोग खिलखिलाते हंसते गुनगुनाते रहिएगा। चौबीस पच्चीस चंडीगढ़, छब्बीस तारीख अमृतसर। मिलने के लिए दिए गए नंबर पर कॉल व्हाट्सएप कर सकते हैं, और अप्रैल में मुंबई पुणे। लेकिन before all of these you can meet me in Ghaziabad office till twenty third of March. अंग्रेजी बोले हैं, समझ गए होंगे। Thank you so much. नमस्कार, श्री राधे।